सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोज के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। ये तो आप जानते ही होंगे कि आजकल नवरात्रि का पावन पर्व चल रहा है और हर भक्त अपनी पूरी श्रद्धा भक्ति से माता रानी को प्रसन्न करने में लगा हुआ है। यदि आपकी भी कोई विशेष मनोकामना है तो आप ये जरूर जानना चाहेंगे कि आपके पूजा का फल कितना सफल हुआ। नवरात्रि में अगर आप किसी मनोकामना के साथ माता रानी की विधिवत पूजा पाठ करते हैं तो माँ दुर्गा आपको कुछ ऐसे संकेत देती है जिससे आसानी से यह जाना जा सकता है कि माता की कृपा आप पर हुई है या नहीं। तो आइए जानते हैं कुछ ऐसे ही संकेतों के बारे में। पहला संकेत, ये तो आप जानते ही होंगे कि उल्लू माँ लक्ष्मी का वाहन माना जाता है, इसीलिए नवरात्रि के अलावा दिवाली के दिन भी उल्लू का सपना आपके घर धन आगमन का प्रतीक होता है। इस त्यौहार के दौरान आपको सपने में या कभी घर के बाहर उल्लू दिखाई दे तो यह संकेत है कि माता का आगमन आपके घर हो चुका है। दूसरा संकेत, साज श्रृंगार करना महिलाओं के लिए कोई नई बात नहीं है। हर दिन आपको सामान्य श्रृंगार में कई महिलाएं दिखती होंगी। हर महिला अपने पति के लिए श्रृंगार करती है, खासकर नवविवाहित महिलाएं पूरे सोलह श्रृंगार करती है। लेकिन सोलह श्रृंगार केवल नवविवाहित महिला ही करती है या किसी विशेष शुभ अवसर पर ही महिला करती है। नवरात्रि के दिनों में अगर आपको दिन के किसी भी समय सोलह श्रृंगार में कोई महिला दिख जाए तो समझ लीजिए कि माता रानी की आप पर कृपा हुई है। तीसरा संकेत, नवरात्रि की पूजा में नारियल और कमल के फूल का विशेष महत्व होता है। हंस भी माँ सरस्वती का वाहन माना जाता है, इसलिए इन दिनों में अगर नारियल, हंस या कमल का फूल सुबह सुबह दिख जाए तो समझ लीजिए कि माता रानी की कृपा आप पर हो चुकी है या फिर होने वाली है। चौथा संकेत, आम दिनों में भी घर से निकलते ही गाय का दिखना शुभ माना जाता है। अगर नवरात्र के दिनों में आपको मंदिर से निकलते ही गाय, विशेष करके सफेद गाय दिख जाए तो समझ लीजिए कि माता रानी आप पर मेहरबान हुई है और जल्दी ही आपकी मनोकामना पूर्ण होने वाली है, आपकी सारी परेशानी दूर होने वाली है।
पांचवा संकेत, सुबह आंख खुलते ही या पूजा पाठ के दौरान अगर मंदिर की घंटियों की आवाज़ या शंख की ध्वनि सुनाई दे तो समझ लीजिए कि माता रानी आप पर प्रसन्न है। ये आपके जीवन में खुशी और प्रसन्नता आने के संकेत है, लेकिन आपको बुरे काम करने से बचना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में जय माँ दुर्गा अवश्य लिखे।